Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. तो आज बीएड के संबंध में फाइनल फैसला आया बिहार की जो याचिका थी उस पर, और ऑनरेबल जस्टिस अनिरुद्ध बोस और ऑनरेबल जस्टिस बेला एम त्रिवेदी जी के बेंच से ये साफ कह दिया गया कि ये याचिका खारिज है और इसके संबंध में जो भी पेंडिंग एप्लीकेशन है वो भी खारिज है, यानी डिसमिस है। तो बिहार के संबंध में बीएड के सभी रास्ते बंद हो गए हैं, प्राइमरी में वो बिल्कुल अयोग्य घोषित हो चुके हैं। इस मामले में अब आगे कुछ नहीं होना है, मामले को डिसमिस कर दिया गया है। तो इसी बीच ये खबरें काफ़ी चर्चा में हैं, स्पेशली बीएड के छात्रों के बीच में, कि अब हम बीटीसी वालों को यानी डीएलएड वालों को सिक्स टू एट से बाहर करेंगे। यदि बीएड प्राइमरी में नहीं है तो बीटीसी सिक्स टू एट में नहीं रहना चाहिए, वो सिर्फ वन टू फाइव के लिए हैं। तो इसको लेकर याचिका लगाई जाएगी, सुप्रीम कोर्ट जाया जाएगा, तमाम तरह की बातें चल रही हैं। मैं आपको यहाँ पर जो भी जानकारी दूंगा बिल्कुल एग्जैक्ट दूंगा, ऑफिशियल दूंगा, लास्ट तक बने रहिएगा। क्या ये पॉसिबल है? ठीक है, सबसे पहले तो मैं बीएड के छात्रों से एक अपने दिल की बात कहना चाहूँगा। ठीक है, मेरा ना बीएड से कोई लेना देना है ना डीएलएड से, सब मेरे भाई हैं, सब मेरे छोटे बड़े भाई ही हैं। बीएड के लिए आज का दिन काफ़ी दुख भरा दिन रहा। फाइनली आज ये फैसला आया। अब इस संबंध में कोई भी याचिका सुप्रीम कोर्ट में स्वीकारी नहीं जाएगी। तो अब आपको क्या करना है? अब आपको दोस्तों आज जितना पछताना है, जितना रोना है, जितना आपके दिल की पीड़ा है, सब आपको आज ही रात में निकाल कर समाप्त कर देना है। ठीक है, क्योंकि आपके सामने एक बहुत बड़ी भर्ती है एक लाख दस हज़ार पदों पर। आपके पास दो ऑप्शन है, आप या तो इसी टेंशन में रहिए और अगले एक डेढ़ महीने दो महीने बर्बाद कर दीजिए, या फिर जो भी समस्याएं हैं, जो भी आपके मन में टेंशन है, जो भी आपका समय, आपका पैसा, आपका जो नॉलेज है, जो आप प्राइमरी में नहीं अब दिखा पाएंगे, उसके लिए आपको जो भी परेशान होना है आज रात हो लीजिए। कल एक नवंबर है, एक नवंबर से आपको दृढ़ निश्चय करना है। एक नया महीना है, एक नया दिन है, एक नई शुरुआत करनी है। और बीपीएससी की नई भर्ती तीन नवंबर को निकल जाएगी, आवेदन शुरू हो जाएगा। दिसंबर में ही दस दिसंबर तक परीक्षा हो जाएगी। शॉर्ट एडवर्टाइजमेंट जारी हो ही चुका है। तो आपको अगली भर्ती के लिए लग जाना है और अपनी काबिलियत को यहाँ पर दिखाना है और एक सीट अपने लिए फिक्स कर लेना है। एक ही बात लेकर आप बैठे नहीं रह सकते। एक ग्रुप में कहीं पर भी जहाँ पर यही चर्चाएं होती हैं कि हम क्या करें, कैसे करें, कैसे बीएड को प्राइमरी में शामिल करवाएं। दोस्तों अब सारे रास्ते बंद हो गए हैं, यही सच्चाई है। अब तो ये ज़बरदस्ती वाली बात हो गई कि हम प्राइमरी में ही नौकरी करेंगे और हम प्राइमरी में शामिल होकर रहेंगे। कैसे शामिल होंगे? सुप्रीम कोर्ट के किसी भी जज के पास आप चले जाइए, किसी भी बेंच में आप चले जाइए, मामला घुमा फिरा कर लास्ट में आएगा जस्टिस अनिरुद्ध बोस जी के बेंच में। इसके अलावा इसका ऑर्डर कहीं से आ ही नहीं सकता।
और जब ये मामला इनके पास आएगा तो इनका जो ऑर्डर होगा वो वही होगा जो 11 अगस्त को दिया गया था। आपने देख ही लिया, कई बार कई अलग अलग बेंच में मामले को लिस्ट करवाने की कोशिश की गई, चाहे वो बिहार सरकार हो या बीएड के छात्र हों, लेकिन मामला घुमा फिरा कर यहीं आता है, क्योंकि इन्होंने पूरा इस मामले की सुनवाई की है, एक लंबी बहस हुई है, उसके बाद 11 अगस्त 2023 का फैसला आया है। तो 11 अगस्त का फैसला हो, सुप्रीम कोर्ट का 28 अगस्त का फैसला हो, तीन जजों के बेंच से वो आदेश आया है, तो ये अब पलट नहीं सकता। अलग अलग हाई कोर्ट में आपने देखा ही, पटना हाई कोर्ट ने साफ कह दिया था कि 11 अगस्त का फैसला बाध्यकारी है, बिहार सरकार को इसे मानना होगा। तो जब सुप्रीम कोर्ट फैसला दे चुकी है तो उसमें कोई हाई कोर्ट कुछ भी नहीं कर सकता। तो मैंने आपको बताया कि बीएड के छात्रों के पास दो ऑप्शन है, या तो आप, आप इसी टेंशन में रहकर नवंबर दिसंबर बिता दीजिए, फिर अगले पाँच छः साल दस साल तक भर्ती आनी नहीं है, तो फिर आपका जो ये पूरा जीवन है ऐसे ही बीत जाएगा। या फिर आपके पास एक बेहतर विकल्प है, पॉजिटिव हो जाइए, कल से लग जाइए, दो महीने मैक्सिमम आपके पास समय है, नवंबर आपके पास पूरा है, दिसंबर में आपके पास जितना दिन मिल जाए, एक दिन एक साल के बराबर है, सात से दस दिसंबर के बीच में एग्जाम कराए जाने की पूरी तैयारी हो गई है, तो आपके पास मैक्सिमम टू मैक्सिमम चालीस दिन हैं। अब इसमें आपके पास पढ़ने का समय है कि रोने का समय है, ये आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। मेरी बातें आपको कड़वी लग सकती हैं, लेकिन इस जीवन की यही सच्चाई है कि यदि आपने नौकरी पा ली तो आप सर्वश्रेष्ठ हैं, नौकरी आपने नहीं पाई, आपके पास अथाह नॉलेज हो, आपके पास चाहे जितनी भी काबिलियत हो, वो सब बेकार है। आप अपने गांव के किसी चौराहे पर चार लोगों को खुश कर सकते हैं, उनके बीच में आप कुछ अच्छी बातें करके अपने आप को तसल्ली दे सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में होगा ये आप खुद जानते हैं, जब नौकरी नहीं रहेगी तो आपकी जेब ढीली रहेगी और ऐसे में कोई भी आपके नॉलेज को सम्मान नहीं देगा। आपको दुनिया समाज सब कुछ पता है, आपने सब कुछ देखा ही है। तो इस पर यहीं तक बात करेंगे। मैं उम्मीद करूंगा कि आप बेहतर वाला विकल्प चुनेंगे और कल से एक नई शुरुआत करेंगे। बात करते हैं बीटीसी को क्या सिक्स टू एट से बाहर किया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, जो 11 अगस्त 2023 का सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है वही आपके सामने है। पेज नंबर 19 आपके सामने ओपन है। यहाँ पर ये बताया गया है कि एनसीटीई रेगुलेशन 2009 के अकॉर्डिंग, ठीक है, एलिमेंट्री जो एजुकेशन है, यानी कि डीएलएड की बात हो रही है, चाहे इसे डीएलएड कहिए, जेबीटी कहिए, बीटीसी कहिए, ये कहता है, इनका प्रेम्बल है, प्रेम्बल में क्या बताया गया है, the diploma in elementary education यानी DElEd is a two year professional programme of teacher education. It aim to prepare teacher for the elementary stage of education, that is class one to eight.
ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर 1 टू 5 नहीं कहा गया है, 1 टू 8 कहा गया है। सुप्रीम कोर्ट ये मानती है कि जो डीएलएड के स्टूडेंट हैं वो 1 टू 8 यानी कि प्राथमिक और उच्च प्राथमिक, 6 टू 8 को उच्च प्राथमिक कहा जाता है कुछ राज्यों में, वो भी प्राथमिक ही है लेकिन वो उच्च प्राथमिक है। कहीं पर मिडिल स्कूल कहा जाता है जैसे बिहार में। तो RTE Act के अनुसार डीएलएड के स्टूडेंट 1 टू 8 के लिए एलिजिबल हैं। RTE Act से ही योग्यता डिसाइड होती है और उसी के आधार पर एनसीटीई एलिजिबिलिटी डिसाइड करता है शिक्षकों का कि किस क्लास के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो डीएलएड को 6 टू 8 से बाहर नहीं किया जा सकता है जब तक कि RTE Act में संशोधन ना हो। RTE Act मानता है कि डीएलएड 1 टू 8 के लिए एलिजिबल है तो फिर एलिजिबल है, कोई भी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट इसमें बदलाव नहीं कर सकती और हर जगह 1 टू 8 में डीएलएड वैलिड होता है। अब यहाँ पर कुछ लोगों को ये क्यों लगता है कि डीएलएड 6 टू 8 में एलिजिबल नहीं है, क्योंकि एक यहाँ पर दोस्तों छोटा सा कैच है जिसे आपको समझना होगा। जैसे बिहार ही है, बिहार में डीएलएड ट्वेल्थ के बाद होता है, ठीक है। तो यदि आपने ट्वेल्थ के बाद डीएलएड किया है तो आप 6 टू 8 के लिए एलिजिबल नहीं है। एनसीटीई की गाइडलाइन कहती है कि 6 टू 8 के लिए ग्रेजुएशन ज़रूरी है। यदि आपने ग्रेजुएशन के साथ डीएलएड किया है और उसी के साथ साथ जो न्यूनतम योग्यता है कि आप टेट का पेपर 2 यानी 6 टू 8 वाला पेपर 2 पास हैं तो ही आप एलिजिबल हैं। तो यदि आप ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा किए हुए हैं तो आप सी टेट का पेपर 2 दे ही नहीं सकते और ऐसे में आपको 6 टू 8 में नियुक्ति नहीं मिल सकती। साफ साफ ये गाइडलाइन है कि ग्रेजुएशन और डीएलएड आपका होना चाहिए। मैक्सिमम राज्यों में ट्वेल्थ के बाद ही डीएलएड होता है और ये छात्र एलिजिबल नहीं होते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में ग्रेजुएशन के बाद डीएलएड होता है तो यहाँ के छात्र 1 टू 5 के साथ 6 टू 8 के लिए भी एलिजिबल हो जाते हैं। इसी के साथ साथ प्रमोशन की भी बात होती है कि प्राइमरी टीचर्स का प्रमोशन रोक दिया जाए 6 टू 8 में, क्योंकि डीएलएड वाले तो सिर्फ प्राइमरी के लिए हैं, लेकिन आप तो अब समझ ही गए हैं कि डीएलएड वाले प्राइमरी के लिए सिर्फ नहीं हैं, ये 1 टू 8 के लिए हैं। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा और सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी मर्जी से नहीं कहा, RTE Act के प्रावधानों के अनुसार सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही है। तो प्रमोशन आप नहीं रोक सकते और प्रमोशन के लिए भी जो योग्यताएं हैं वो होना चाहिए, यानी कि ट्वेल्थ के बाद जो डीएलएड किया हुआ है प्रमोट नहीं होगा 6 टू 8 में। ग्रेजुएशन के बाद डीएलएड होना चाहिए और टेट पेपर 2 भी पास होना चाहिए। योग्यता पूरी होने के बाद भी प्रमोशन भी दिया जाता है। अब इस डीएलएड को आप बीटीसी के नाम से जानते हो, जेबीटी के नाम से, डीएड के नाम से, उससे मतलब नहीं है। डिप्लोमा इन एजुकेशन है 2 ईयर का, तो वो 1 टू 5 के साथ 6 टू 8 में भी एलिजिबल रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश को देते समय, जो 11 अगस्त का आदेश है, इस बात का भी उनको संज्ञान है। उन्होंने एग्जैक्टली अपने ऑर्डर में कहा है कि डीएलएड 1 टू 8 के लिए एलिजिबल है। ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ने कन्फ्यूज़न में ऑर्डर दे दिया कि 1 टू 5 के लिए ही सिर्फ डीएलएड एलिजिबल था, इस वजह से बीएड को 1 टू 5 से बाहर कर दिया गया, ऐसा नहीं है। तो किसी भी गलतफहमी में मत रहिए। कुछ लोग गलत सूचना देकर लोगों को भ्रमित करते हैं। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के नाम पर, याचिकाओं के नाम पर, याची लाभ के नाम पर पैसे लेते हैं, वसूली करते हैं। अभी भी कुछ ऐसे ग्रुप हैं जो मानने को तैयार ही नहीं है कि बीएड प्राइमरी से बाहर हो गया। जब आज सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया बिहार के संबंध में, तो बिहार से तो अब 100% प्राइमरी से बाहर बीएड, फिर भी अभी वसूली जारी है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैं भी ये चीज़ें देख रहा हूँ, इस वजह से मैं आपको सचेत कर रहा हूँ दोस्तों कि आप लोग इन चीज़ों से दूर रहिए। समय आपके पास कम है, पढ़ लीजिए और एक नौकरी ले लीजिए, ये ज़्यादा ज़रूरी है। जब आपके पास प्राइमरी से बेहतर विकल्प है, हालांकि सीटें प्राइमरी में ज़्यादा आती हैं मैं मानता हूं, लेकिन बिहार में जो माध्यमिक उच्च माध्यमिक की भर्ती है यहाँ पर भी सीटें कम नहीं हैं और यहाँ पर कंपटीशन भी सबसे कम होगा, क्योंकि माध्यमिक उच्च माध्यमिक के लिए स्टेट ज़रूरी है। स्टेट जो बिहार में हुआ है इस बार, हालांकि अदर स्टेट को भी मौका था, लेकिन बहुत ज़्यादा लोगों ने अभी भी नहीं दिया है स्टेट की परीक्षा। भर्ती बहुत बड़ी है और पिछले भर्ती जो अभी कंप्लीट हो रही है इसके लगभग चालीस हज़ार सीटें नई वाली भर्ती में जोड़ी जा रही हैं माध्यमिक उच्च माध्यमिक में, और बत्तीस हज़ार के आसपास 6 टू 8 की भर्ती है। इसमें बीएड के साथ डीएलएड भी एलिजिबल है। तो डीएलएड वालों को तो सिर्फ 6 टू 8 ही मिल रहा है नई वाली भर्ती में, उसमें भी बीएड शामिल है। और नाइन टेंथ के साथ अलेवन ट्वेल्थ की भर्ती में सिर्फ और सिर्फ बीएड रहेगा जो एस्टेट पास हैं। तो उच्च माध्यमिक में सबसे कम कंपटीशन होगा, उसके बाद माध्यमिक में और 6 टू 8 में तो कंपटीशन तगड़ा होगा। तो जो सच्चाई है, जो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है, मैंने यहाँ पर आपको देने की कोशिश की। बाकी आप बेहतर अपने विषय में फैसला कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको नौकरी लेना चाहिए, इस संबंध में आप आगे काम करिए। एक दूसरे से लड़ने से कुछ नहीं होगा। बीएड डीएलएड को बाहर करे, डीएलएड बीएड को बाहर करे, आपके बाहर करने ना करने से भी कुछ नहीं होगा। जो होना है वो नियमों के तहत होना है, नियमावलियों के तहत होना है। तो एक दूसरे से लड़ने से बेहतर है कि अपने आप से आप खुद लड़िए और अपने आप को इतना मजबूत बनाइए कि आप प्राइमरी से बेहतर नौकरी ले सकें। आप 6 टू 8 में सेलेक्ट हो जाइए, प्राइमरी से बेहतर सैलरी मिलेगी। नाइन टेंथ में हो जाइए और बेहतर मिलेगी, ग्यारहवीं बारहवीं में हो जाइए और बेहतर मिलेगी। एक बार नौकरी मिल जाती है, इसके आगे भी ट्राई करिए, प्रोफेसर बनिए, पीएचडी वगैरह देखिए। इन छोटी छोटी चीज़ों को लेकर आप अपने भविष्य को बर्बाद मत करिए। यही कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देनी थी। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.